आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ बहुत ही simple और amazing sentences और ये हम अपनी रोज़मर्रा की लाइफ में बहुत आराम से बोल सकते हैं। कोई फैंसी वर्ड्स नहीं है, कोई एडवांस वोकेबलरी नहीं है। जो शब्द हमें मालूम है बस उन्हीं को हमने सेंटेंसेस में पिरोया है। Okay the very first one is suppose आप किसी दोस्त के साथ बहुत दिन हो गए अपने किसी फ्रेंड के साथ बात नहीं कर पाए हो, अब उसका फ़ोन आया है और वो आपसे पूछ रहा है कि भाई कैसे हो, क्या हो गया, बहुत दिनों से बात नहीं हुई, तो आपका कुछ रीज़न है तो आप बोलोगे अरे यार it's a long story, will talk some other time, कि एक लंबी कहानी है और हम बाद में बात करेंगे, it's a long story. Okay, अब उसने पूछा ठीक है कोई परेशानी है क्या है, तो आप बोलोगे या things are getting better now. Okay, things are getting better now, कि अभी जो चीज़ें हैं वो संभल रही हैं। ठीक है, अब आपको बोलना है अपने बच्चे को कि अपनी चेयर इस टेबल के पास लेकर आओ। Draw your chair up to the table, draw your chair up to the table, कि चेयर खींच के इस टेबल के पास ले आओ। अब कई बार बच्चे कुछ आप डिस्कस कर रहे हो, बच्चे बोलेंगे हाँ मम्मा क्या हुआ, हमें बताओ हमें बताओ। आप बोलोगे कि तुम्हें इससे क्या लेना देना, तुम अपना काम करो ना। ओके, सो तुम्हें इससे कुछ लेना देना नहीं है। It is none of your business, it is none of your business. या तुम्हें इससे क्या, तुम्हें इससे क्या, what is it to you, what is it to you. Okay, और कई बार हम ना कुछ बोल देते हैं, बाद में हमें पछतावा होता है कि यार हमने गलत बोल दिया, तो आप बोलोगे sorry I take my words back, sorry I take my words back. Okay, and uh, कई बार सामने वाला हमारे मुंह की बात बोल देता है जो हम सोच रहे हैं कि अभी हम बोलेंगे, तो हम बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे, अरे लाइक तुमने तो मेरे मुंह की बात छीन ली, you took my words, you took my words, तुमने तो मेरे मन की बात बोल दी। और कई बार हम काम में बिज़ी हैं, सुबह सुबह का टाइम है, हस्बैंड चाय मांग रहे हैं, बच्चे कुछ बच्चे ब्रेकफास्ट मांग रहे हैं, तो किसी ने कुछ बोला आपको और आप भूल गए। अब हस्बैंड ने बोला भाई चाय बनी कि नहीं, तो आप बोलोगे अरे ये तो मेरे दिमाग से निकल गया, तो आप बोलोगे okay, oh it slipped my mind, it slipped my mind. As easy, बहुत simple है बोलने ये, और सारे simple simple words हैं, कुछ भी मुश्किल नहीं है। जाते जाते एक और, कई बार ना बच्चे मतलब दिमाग पूरा ख़राब कर देते हैं, नाक में दम कर देते हैं, you just want to take rest, और वो उछल कूद कर रहे हैं यहाँ से वहाँ, या तो फिर उन्होंने कार्टून ज़ोर से लगाया हुआ है कार्टून नेटवर्क अपना, तो आप क्या बोलोगे, आपने उनको पहले वार्न किया कि भाई वॉल्यूम कम कर लो, ठीक है, या फिर उछल कूद मत करो, शांति से बैठो, तो फिर आप क्या बोलोगे, तुम लोगों ने मेरे नाक में दम किया हुआ है, you are getting into my nerves, you are getting into my nerves. Okay, तो इस तरह से बहुत ही simple तरीके से हम अपनी बात को रख सकते हैं। I just hope you liked all the sentences and लाइक से बात नहीं बनेगी, आपको सुनना तो है बट आपको बोलना भी है। तो आप क्या कर सकते हो, पॉज द वीडियो और एक एक सेंटेंस मेरे बाद रिपीट करते जाइए और देखिए बहुत ही जल्दी आप फ्लुएंटली ये वाले सेंटेंसेस तो बोल ही लेंगे।